स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम एक करंट इशू या फिर काफ़ी ज़्यादा ये सुर्खियां बटोर रहा है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं कि चीन में एक बहुत ही ऐतिहासिक प्रस्ताव पारित हुआ है और ये तीसरी बार हो रहा है जिसके अंदर एक मतलब कह सकते हो कि महापुरुष बनाया गया है, जो वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग। तो यहाँ पर इनको महापुरुषों की कैटेगरी में लाके रख दिया गया है। तीन महापुरुष हुए हैं अब तक चीन में, इनको मिलाकर शी जिनपिंग को, यानी जो चीन के जो प्रेसिडेंट हैं इनको मिलाकर टोटल तीन महापुरुष हो गए। महापुरुष का मतलब क्या होता है सर जी? देखो, महापुरुष का मतलब ऐसा है कि अब कोई भी व्यक्ति चीन में अगर महापुरुषों के खिलाफ बोलेगा तो वहां पर उनको मतलब एक तरीके का सजा का प्रावधान है। यार महापुरुष का मतलब क्या होता है? मैं अपने अपने देश के यानी भारत देश के रेफरेंस में ये चीज समझाता हूं कि महापुरुष क्या होते हैं। होता है ना कि हमारे देश में हमारे लिए आइडल कौन है? सरदार वल्लभ भाई पटेल हो गए, भगत सिंह हो गए, तो ये जो है चंद्रशेखर आजाद हो गए, तो ये जो है हमारे आइडल हैं, ये हमारे लिए बहुत एक उच्च स्थान रखते हैं। अब सपोज करो कि हमारे देश में कोई जो पार्टी जो है वो सर, मतलब जो एक पार्टी जितनी भी हमारे सामने जो पार्टी है हमारे देश के अंदर, कांग्रेस होगी, बीजेपी होगी, आप हो गई, समाजवादी पार्टी होगी, बीएसपी होगी, जितनी भी पार्टी है, सपोज वो सरकार के अंदर है और उस सरकार में वो जो सरकार के अंदर जो पार्टी है, अब वो पार्टी ये फैसला करती है कि भाई ये जो नेता है, यानी जो आज फिलहाल की डेट में कोई भी आप मान सकते हो कि एक्स वाई जेड का एक नेता हो सकता है, यहाँ पर लिखता हूं मैं एक्स वाई जेड के नाम से कोई पार्टी है और इसमें कोई नेता है, हम कह रहे हैं कि ये जो नेता है इन्होंने बहुत महान काम कर दिया, मतलब चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सरदार वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी, इनके बराबर ऐसा काम कर दिया है कि इनको अब उन कैटेगरी में शामिल कर लिया जाए। तो ये मतलब होता है महापुरुष। मतलब एक तरीके का महापुरुष तो इनको कहा नहीं गया कि महापुरुष हैं ये, मतलब उस कैटेगरी में लाके खड़ा कर दिया है एक तरीके से। शी जिनपिंग को अब आने वाले टाइम में चीन के अंदर किताबों के अंदर पढ़ा जाएगा कि ये इतने महान हैं, इन्होंने ये ये काम किए, इस कैटेगरी में लाके खड़ा किया गया। और अब तक टोटल तीन ही हुए हैं शी जिनपिंग को मिलाकर। तो सोच सकते हो कि कितनी बड़ा एक रिजोल्यूशन पास किया गया है Chinese Communist Party यानी सीसीपी के द्वारा एलिवेट किया गया है, यानी इनका कद बढ़ाया गया है, स्टेटस बढ़ाया गया है, एक हिस्टोरिकल रिजोल्यूशन पास किया गया है। और ये तीसरी बार हुआ है, दो बार पहले हो चुका है। आज उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। मतलब ये चीज समझ में आई कि महापुरुषों के खिलाफ बोलना अब एक देशद्रोह माना जाएगा और शी जिनपिंग को अब उन महापुरुषों की कैटेगरी में लाके खड़ा कर दिया है। किसने पारित किया है? कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा यह संकल्प पत्र जारी किया गया है। सारी बात करेंगे कि एक सिंगल पार्टी ये कैसे कर सकती है, मतलब चीन में चलता क्या है, एक सिंगल पार्टी प्रावधान ही तो चलता है वहां पे, सी सीसीपी ही है, वही राज करती आ रही है।
तो इसने कैसे कर दिया ये, तो इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। अब ये सारा रफ कर देते हैं आराम से बैठ के इसके ऊपर, मतलब कहानी सुनिए, मजा लीजिए। कहानी तो क्या है, सारी चीजें हैं, इसको कहानी के तरीके से सुनाने वाला हूँ। अब तक चीन के अंदर मैंने कहा तीन हुए हैं शी जिनपिंग को मिलाकर। पहले जो है वो है माओ जिडोंग, माओ जिडोंग। तो पहले हुए ये, दूसरे हुए माओ जिडोंग पे आता हूं, जो हमारे देश में माओवादी चलता है ना, माओवादी नक्सलवाद, तो ये ये भाई साहब इन्हीं की देन है। हमारे देश में ये बैन है, लेकिन चीन के अंदर ये चल रहा है। फिर इसके ऊपर ही बात करेंगे चीन के अंदर कैसे चल रहा है, हमारे देश में बैन क्यों है, तो इसके बारे में बात करेंगे थोड़ी बहुत, क्योंकि डिटेल में नहीं जा सकते, मुझे मेन फोकस यहाँ पर हिस्टोरिकल रिजोल्यूशन पर रखना है, लेकिन एक ब्रीफ आइडिया मैं आप लोगों को यहाँ पे दूंगा। फिर सेकंड नंबर पे है डेन जियोपिंग, डेन जियोपिंग। अब थर्ड नंबर पे आते हैं भैया शी जिनपिंग। तो ये रहे थर्ड नंबर पे। तो माओ जिडोंग जो थे इनको महापुरुष की कैटेगरी में लाया गया था 1949 के अंदर। अब कौन था इनके बारे में थोड़ा बहुत मैं आप लोगों को बताऊं तो देखिए, ये साम्यवाद के बड़े प्रवर्तक रहे हैं। साम्यवाद बोले तो देखो, चीन के अंदर 1921 के अंदर तो साम्यवाद आ गया था, यानी सीसीपी की स्थापना हुई थी, यानी Chinese Communist Party की स्थापना हुई थी। लेकिन आज की डेट का जो आप ये चीन देख रहे हो ना, चीन आज की डेट का बोले तो People Republic of China, People Republic of China जो बनाया था वो इन्होंने बनाया था, पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना। ये वही टाइम था कि जब इन्होंने इलेक्शन हुए थे और ये बहुत मतलब वहां पर वो जीत कर आए थे, और एक पार्टी हुआ करती थी के एम टी पार्टी, इस पार्टी को भगा दिया गया था और ये पार्टी ताइवान में जाकर ताइवान में जाकर एक अपना एक अलग देश बना के रहने लगे। ये कहते हैं ताइवान वाले कि हम एक अलग देश हैं, और ये अपने आप को कहने लगे आरओसी यानी रिपब्लिक ऑफ चाइना। जो जो बड़ा चाइना है, या कहूँ ये जो जिस Xi जिनपिंग है जो वहां के प्रेसिडेंट है, वो अपने आप को कहते हैं पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना। एक केएमटी ने अपना एक अलग चाइना बना लिया, उन्होंने अपने आप को कहा रिपब्लिक ऑफ चाइना। खैर माना यही जाता है रिपब्लिक ऑफ चाइना, क्योंकि चाइना कहता है कि एक ही चाइना है इस देश में और वो है पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना। वो ताइवान को दबाता रहा है, लेकिन इसके ऊपर भी पॉलिटिक्स चल रही है, अमेरिका इसको छेड़ रहा है, तो ये अलग चीज होगी हमारे सामने। तो माओ जिडोंग कौन थे? माओ जिडोंग थे, इन्होंने 1949 के अंदर पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना बनाया था और एक नया चाइना हमारे सामने, मतलब हमारे सामने क्या दुनिया के सामने ये लेकर आए थे पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना के नाम से। तो बहुत बड़ा इन्होंने एक क्रांतिकारी काम कर दिया था यहाँ पे, इतना क्रांतिकारी काम किया था कि इनको महापुरुष की कैटेगरी में ला दिया था। ये आजीवन काल तक, आजीवन काल तक मतलब जब तक ये मरे नहीं तब तक ये प्रेसिडेंट रहे थे यहाँ पर चाइना के। तो इनको यहाँ पर इतना एलिवेट, इनके कद को इतना बढ़ा दिया गया था। अब इनके खिलाफ कोई बोले तो अब देशद्रोह माना जाता है। अरे देखो, महापुरुष कहेंगे किसको? महापुरुष ऐसे खाली पीली किसी को महापुरुष नहीं कह सकते। महापुरुष के लिए एक बकायदा कानून निकलता है कि अगर इनके खिलाफ कुछ बोला तो भैया देख लेना तुम्हारा अंजाम जो है वो सही नहीं होगा, भुगतना पड़ जाएगा। भाई महापुरुष की कैटेगरी तो, वरना महापुरुष की वैल्यू क्या है अगर कानून ना हो तो। तो इनके भैया अगर कुछ बोल देते हैं माओ जेडोंग के खिलाफ तो भैया वहां पर देशद्रोह माना जाता है और चीन के जो पुलिस वाले हैं वो मतलब ले लेते हैं अच्छे से उनकी खैर खबर। अब सेकंड नंबर पे आते हैं डेंग जियाओपिंग। डेंग जियाओपिंग कौन थे? ये भी अपने क्रांतिकारी परिवर्तन के लिए जाने जाते हैं। क्रांतिकारी परिवर्तन क्या? देखिए डेंग जियाओपिंग जो है 1978 में सत्ता में आए थे, 1978 में, और इनको 1981 के अंदर हिस्टोरिकल रिजोल्यूशन पास करके इनको बना दिया गया था एक तरीके का महापुरुष। मैं महापुरुष अपनी तरफ से बोल रहा हूं, ऐसा कोई शब्द नहीं है। इनका स्टेटस बढ़ा दिया गया था, यानी उस कैटेगरी में लाके खड़ा कर दिया था कि इनके खिलाफ अगर कोई बोलेगा तो भाई वो देशद्रोही माना जाएगा। तो ये सेकंड व्यक्ति थे। इन्होंने अपने देश को क्या किया था सर? इन्होंने अपने देश को इकोनॉमिक रूप से सक्षम राष्ट्र बनाया था। इनके बारे में बात करेंगे, बहुत सक्षम राष्ट्र बनाया था, बहुत अपनी प्लानिंग के लिए जाने जाते हैं ये। एक तरीके की जो माओवादी जो विचारधारा थी, जो साम्यवाद विचारधारा थी, इन्होंने पलटने का काम किया डेंग जियाओपिंग ने। अपने देश को एक तरीके से इकोनॉमिक रूप से बहुत आगे लेकर आए हैं ये डेंग जियाओपिंग। तो इनके क्रांतिकारी रूप को देखते हुए 1981 के अंदर इनको हिस्टोरिकल इनके लिए हिस्टोरिकल रिजोल्यूशन पास किया गया। तो दो व्यक्ति हो गए यहाँ पे, एक तो थे 1949 में माओ जेडोंग, एक 1981 के अंदर डेंग जियाओपिंग। अब थर्ड नंबर पे अब आ रहे हैं शी जिनपिंग। भाई शी जिनपिंग को मतलब समझ रहे हो आज तक तीसरे ही हैं और जितने भी प्रेसिडेंट हुए हैं उनको मतलब भाव दिया नहीं गया इतना ज्यादा जितना इनको दिया गया। सीसीपी यानी Chinese Communist Party ने एक रिजोल्यूशन पास करके इनको इन कैटेगरी में लाके खड़ा कर दिया है। माओ जेडोंग, डेन जी डेंग जियाओपिंग, फिर आते हैं शी जिनपिंग। अब क्या होगा अगर इनके खिलाफ किसी ने कुछ बोल दिया तो भाई वही देशद्रोह लग जाएगा और जेल में डाल देंगे, पता ही नहीं चलेगा। ऐसा होता है चीन के अंदर। और एक मैं आपको एक फैक्ट बताता हूं कि चीन के अंदर एक कानून है। चीन के अंदर क्या कानून है कि अगर चीन का जो राष्ट्रपति बनना है, मतलब राष्ट्रपति जो होगा वो दो कंडीशन पे होते हैं, या अगर वो 68 ईयर का हो जाए, 68 ईयर का हो जाए और एक दो साल दो बार टर्म पूरी कर ले, दो बार टर्म पूरी कर ले। देखो राष्ट्रपति की कंडीशन क्या है कि भैया एक व्यक्ति कब तक राष्ट्रपति रह सकता है? अगर उसकी उम्र 68 ईयर से कम है, यानी 68 साल से कम। दूसरा कि वो दो बार सिर्फ और सिर्फ दो बार ही प्रेसिडेंट बन सकता है, दो बार से ज्यादा नहीं बन सकता। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, अगर एक व्यक्ति 45 की एज में प्रेसिडेंट बनता है तो दो बार यानी पांच पांच साल के टर्म होती है, यानी 55 तक वो प्रेसिडेंट रह सकता है। फिर 60 ये हो गया यहाँ पे। तो इन दोनों में से कोई भी अगर कंडीशन पूरी हो जाती है ना तो वो प्रेसिडेंट नहीं रहेगा। दो बार हो गया, अब ये व्यक्ति नहीं बन सकता।
अब एक व्यक्ति जिसकी उम्र 60 ईयर है तो वो एक बार तो बन गया पांच साल के लिए तो 65। अब अब यहाँ पर दूसरी साल के लिए फिर से इसको चुना गया, होना तो 70, लेकिन उसकी एज 68 आ गई थी, तो इसलिए उसको 68 यानी दो साल पहले ही रिटायरमेंट कर दिया जाएगा। तो यानी इन दोनों चीज में से जो चीज पहले हो जाएगी उसको राष्ट्रपति पद से हटा दिया जाएगा। तो ये कंडीशंस है वहां पे। लेकिन लेकिन शी जिनपिंग के केस में ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है, कहां पर गए भैया, यहाँ ये रहा। 2018 में ये जो दो टर्म की जो बाध्यता थी वो शी जिनपिंग के लिए खत्म कर दी गई। यहाँ पर शी एस सी सी पी ने ये रिजोल्यूशन निकाल दिया था कि इस चीज से यानी 68 ईयर की एज से दो टर्म की इसके क्राइटेरिया से शी जिनपिंग आजाद है। वो बिल्कुल मतलब जब तक सीसीपी चाहेगी यानी Chinese Communist Party चाहेगी वो तब तक इनको प्रेसिडेंट बना सकती है, इनके केस में वो चीजें लागू नहीं होती हैं। ये था। तो चीन में तीसरी बार Xi जिनपिंग के शासन की मुहर लग लग सकती क्या, मतलब लग ही जाएगी अब तो, क्योंकि इनको जिस कैटेगरी में खड़ा किया गया है तो वहां पर कोई इनके खिलाफ बोलने वाला नहीं होगा, बोलेंगे तो भाई देशद्रोह लग जाएगा। तो ये हो गया हमारे सामने। अब बात करते हैं कि किसने किया है, कैसे किया है। तो ये Chinese Communist Party, यहाँ पर एक मीटिंग होती है, साल में एक बार होती है। फिर ये नेशनल कांग्रेस पार्टी के नाम से होती है। अब यहाँ पर उस नेशनल कांग्रेस पार्टी के नाम से फिर यहाँ पर एक मीटिंग और होती है, सेंट्रल कमेटी के नाम से मीटिंग है, जिसमें 370 लोग बैठते हैं। ये 370 लोगों ने फैसला लिया होता है कि हाँ भाई हम एक फैसला ले रहे हैं। आठ से नौ नवंबर की एक मीटिंग हुई थी, आठ से ग्यारह नवंबर की एक मीटिंग हुई थी, तो इसके अंदर फैसला लिया गया था और ये थर्ड रिजोल्यूशन बनाया गया था यहाँ पे। अब हिस्टोरिकल हो गया, 370 टॉप लीडर यहाँ पर बैठे थे, इसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो ये चीज़ें हो गई। अब अब ची, चीन में ये निर्णय लेता कौन है इसके बारे में बात कर लेते हैं। अभी जैसे मैंने बताया कि Chinese Communist Party जैसे है वो सालाना एक मतलब छः महीने में ये जो रिजोल्यूशन पास किया है ना इन्होंने, इनको छः महीने में एक मीटिंग होती है, इनकी छः महीने में एक मीटिंग होती है और इस छः महीने की मीटिंग में ये फैसला लेते हैं। तो इनमें से 370 जो लोग हैं इन्होंने फैसला लिया कि अब जो है जो शी जिनपिंग है इनका कद बढ़ाया जाए, इनको एक हिस्टोरिकल रिजोल्यूशन इनके लिए पास किया जाए। तो शी जिन वो किया क्यों गया है, क्योंकि इनका मानना है सीसीपी का यानी Chinese Communist Party का ये मानना है कि शी जिनपिंग ने दुनिया में चीन का वर्चस्व बढ़ाया है और इसी वजह से इनको ये सम्मान दिया जा रहा है। तो एक तो ये। अब मैं आपको थोड़ी सी बातें बताना चाहूंगा कि 1949 में जैसे मैंने कहा माओ जेडोंग थे। माओ जेडोंग जो थे वो ये कहते थे कि जो चीन जो है वो एक प्रोग्रेसिव नेशन होगा। प्रोग्रेसिव नेशन की बात इन्होंने की थी, माओ जेडोंग ने ये बात की थी। अब 1949 के बाद इनके यानी माओ जेडोंग के बाद जब ये इनकी मृत्यु हो गई तो इनके बाद डेन जियोंग आए, डेन जियोपिंग, एक तो नाम बड़े अजीब है इनके, डेन जियोपिंग आए। अब डेन जियोपिंग आए, ये अपने अपने एक सौ साल के प्लान के लिए जाने जाते हैं। सैनिटरी जो गोल है वो इनके लिए मान जाने जाते हैं। मतलब कि ये सौ साल का एक प्लान बनाते हैं, ये कहते हैं कि सौ साल बाद चीन कहाँ होगा। आप देखिए कि किस ढंग से काम करते हैं ये लोग कि सौ साल का इन्होंने एक प्लान बनाया। सौ साल का प्लान कैसे? देखिए 1949 के अंदर PRC people republic of China बना, किसने बनाया? माओ जेडोंग ने बनाया। अब इन्होंने कहा कि जब सौ साल पूरे हो जाएंगे, सौ साल बोले तो यानी दो हज़ार उनचास में, ये इनके प्लान है डेन जियोपिंग के। इन्होंने कहा कि दो हज़ार उनचास होगा तब चीन जो है वो पूरे दुनिया का एक तरीके का मतलब सबसे बड़ा राष्ट्र रूप, राष्ट्र सबसे सामने आएगा, सबसे शक्तिशाली वो बन के आएगा, सबसे पावरफुल वो बन के आएगा, चीन बन के आएगा। कौन बन के, किसने उन्हें ये बात बोली? ये डेन जियोपिंग ने बात बोली थी। इन्होंने ये प्लान दिखाया था, इन्होंने ये एक सोच दिखाई थी, इतना बड़ा इन्होंने प्लान बना के दिया था चीन को। तो एक तो ये चीज होगी। अब ये सपना दिखाया, अब इस सपने को इन्होंने कहा कि जब पचास साल पूरे होंगे तो ये जो चीन जो है वो आधा, यानी इतना तो नहीं होगा लेकिन हद मतलब आधे आधा तो कवर कर लेगा। तो 2021 में उसको बहुत ज्यादा जोर जोर से बढ़ाया गया। किसने बढ़ाया? शी जिनपिंग ने बढ़ाया। तो यहाँ पे लगा कि शी जिनपिंग उसी रास्ते पे चल रहे हैं जो डेन जियोपिंग ने दिखाया था कि दो हज़ार उनचास तक ये जो देश है वो चीन जो है वो दुनिया का पावरफुल देश सबसे साम-, सबके सामने बनकर आएगा। ये बात बोली गई। तो इनको ये बात लगी कि हाँ भाई अब ये बन के आएंगे कि जिस ढंग से वो काम कर रहे हैं डेफिनेटली ये चीज़ पॉसिबल होगी दो हज़ार उनचास में। तो एक तो ये वजह है कि इनको शी जिनपिंग को हिस्टोरिकल, इनके लिए हिस्टोरिकल रिजोल्यूशन पास किया गया। एक, एक इंपॉर्टेंट चीज़, एक इंटरेस्टिंग चीज़ आप लोगों को पता हो कि चीन के अंदर बीपीएल यानी बिलो पॉवर्टी लाइन है ही नहीं, अब खत्म हो गई वो, यानी गरीबी रेखा तो वहां पर है ही नहीं। यहाँ पर जो इनकम कैटेगरी चलती है वो तीन कैटेगरी चलती है, एक तो लोअर, एक मिडल और एक हायर, ये तीन ही कैटेगरी चलती हैं। बीपीएल यानी बिलो पॉवर्टी लाइन यानी गरीबी रेखा तो अब तो खत्म ही हो गई है, इन्होंने खत्म कर दी है, इस तरीके से इन्होंने काम किया है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये चीज समझ में आई होगी कि हिस्टोरिकल, हिस्टोरिकल रिजोल्यूशन का मतलब क्या है, किसने पास किया है। ध्यान रखना सेंट्रल कमेटी ने पास किया है, आठ से ग्यारह नवंबर की एक मीटिंग हुई है, इसके अंदर पास किया गया है। शी जिनपिंग को अब महापुरुषों की कैटेगरी में लाके खड़ा कर दिया गया है। ये हो गया। अब बात करते हैं, यहाँ पर देखो भाई, यहाँ पर लिखा हुआ है इसी के बारे में जो मैंने आपको बताया है वही सेम है। और ये जो सारी की सारी जो चीज़ें हैं आप लोगों को पीडीएफ में मिल जाएंगी, टेलीग्राम लिंक दिया है नीचे, Facebook Group का, Facebook Page का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर मिल जाएगा। अब एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको देते हैं कि एक सिंगल पार्टी है, वो सिंगल पार्टी कैसे डिसाइड करती है कि भैया किसको क्या मिलेगा, तो ये चीज़ देख लेते हैं। अब सिंगल पार्टी ये रही, एक ही पार्टी आपको पता ही है, सिंगल का मतलब होता है एक। जैसे भारत में क्या होता है, इसके जो मेंबर हैं वो 92 मिलियन, अभी आता हूं इसके ऊपर। भारत में क्या होता है, भारत के रेफरेंस में चीजों को समझेंगे आप अच्छे से समझ पाएंगे।
भारत में होगी बीजेपी। अभी उन्होंने क्या काम किया था, बीजेपी ने कहा, क्या काम किया कि बीजेपी ने कहा है ना कि ये दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है क्योंकि इसके अंदर जो है वो सदस्य बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं, ये बीजेपी ने बोला। अब इन्होंने जोड़े कैसे, इन्होंने कहा कि बस आप एक नंबर पे मिस कॉल कर दीजिए और आप हमारे पार्टी के मेंबर बन जाइए। ये बात बीजेपी की बोली हुई। ऐसी दूसरी दूसरी अलग अलग पार्टीज हैं वो अपने साथ सदस्यों को जोड़ रही हैं, ये हो गया। लेकिन चीन के अंदर ऐसा नहीं होता, चीन के अंदर सदस्यता ऐसे नहीं ली जाती, क्योंकि देखो सिंगल पार्टी है। भारत के अंदर तो मल्टी पार्टी सिस्टम है, तो मल्टी पार्टी सिस्टम हुआ तो क्या होता है ना कि वहाँ पर होड़ लगी होती है कि हमारे पास आ जाओ, हमारे सदस्य बन जाओ। यहाँ पे तो एक, एक सिंगल पार्टी है, तो यहाँ पर इतनी जल्दबाजी नहीं है। ये कहते हैं कि ठीक है तुम्हें सदस्य बनना है, लेकिन हमारी कुछ कंडीशंस है, उस कंडीशंस को फुलफिल करो तभी हमारे सदस्य बनोगे। ये यहाँ पर होता है। अभी हमारे देश में जैसे ग्राम पंचायत है, अब पंचायत में किसी को सरपंच बनना है तो ऑब्वियसली उसके लिए तो इलेक्शन होते हैं, या फिर शहरों में पार्षद बनना है उसके लिए इलेक्शन होते हैं। लेकिन चीन में होता है उल्टा। चीन में उल्टा क्या होता है, चीन में होता है कि भैया जिनको अगर सदस्य बनना हो, देखो समझना, चीन में अगर सदस्य बनना है, सदस्य बनना है पार्टी का, यानी ये Chinese Communist Party का अगर सदस्य बनना है तो इन सदस्यों को बनने के लिए खुद चुनाव लड़ना होगा। देखिए हमारे भारत में पार्षद या चुन पार्षद बनने के लिए या फिर आ, मैं कहूँ कि सरपंच बनने के लिए क्या होता है, चुनाव होते हैं। लेकिन यहाँ तो चुनाव सदस्य बनने के लिए हो रहे हैं। भारत में सदस्य बनने के लिए चुनाव नहीं होते, सिर्फ एक मिस कॉल लगती है, सदस्य बन जाते हैं। लेकिन यहाँ पर सदस्य बनना है तो एक आपको एक प्रॉपर कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ेंगी, इलेक्शंस होंगे, आपको उस इलेक्शन के जरिए चुना जाएगा कि हाँ आप ये सदस्य होंगे। अब क्या है कि वहां पे मान लो कि ए बी सी ये तीन बंदे खड़े होते हैं कि हम क्या ये कह रहे हैं कि हम Chinese Communist Party के सदस्य बनना चाहते हैं, तो इन तीनों के बीच में इलेक्शन होंगे। ये बताएंगे कि भैया मैं इस विचारधारा को फॉलो कर, फॉलो करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मेरा देश इस इस ढंग से काम करे। यहाँ पर बी बताएगा मैं इस फलाना विचारधारा को फॉलो करता हूँ और मैं यहाँ पर देश को ऐसे आगे लेके जाऊँगा, ऐसे सी कहेगा। तो ये सब अपनी बातें बात अपनी बातें रखेंगे और इनमें से चुना जाएगा, सदस्य चुने जाएंगे। तो आ, ऐसे ही 92 मिलियन मेंबर चुने गए हैं, जो पूरी पॉपुलेशन का, चाइना की पॉपुलेशन का 6.6% है। यानी 92 मिलियन का मतलब है 9 करोड़ 20 लाख जो सदस्य हैं Chinese Communist Party के, इनको चुना गया है। क्लियर यहाँ पे। तो अब जब ये 9 करोड़ 20 लाख लोग चुन के आते हैं यहाँ पर, यहाँ पर बैठे हैं, तो ये अपने में से 2300 लोगों को चुनते हैं, जिसने नेशनल पार्टी कांग्रेस कहा जाता है। मैंने पिछले शायद नेशनल कांग्रेस पार्टी बोल दिया होगा, नेशनल पार्टी कांग्रेस कहा जाता है इसको। नेशनल पार्टी कांग्रेस के अंदर 2300 बंदे होते हैं। 2300 बंदे कहाँ से आते हैं? ये नौ, नौ करोड़ बीस लाख लोग हैं, ये अपने में से ही ग्रुप बना बनाकर 2300 लोगों को चुनते हैं, अपने अंदर से ही चुन लेते हैं। क्लियर हुआ? तो उनको कहा जाता है नेशनल पार्टी कांग्रेस। अभी जो मीटिंग है, मैंने बताया ना, ये न, ये यहाँ पर, यहाँ पर हुई है उनकी मीटिंग, मतलब सालाना एक मीटिंग होती है यहाँ पर। क्लियर। अब ये जो है तेईस सौ जो लोग यहाँ पे डेलीगेट जो है वो यहाँ से चुने गए। अब ये अपने में से सेंट्रल कमेटी के लिए 380 लोग चुनते हैं। यही वो लोग हैं जिन्होंने ये रिजोल्यूशन पास किया। यहाँ पे लिखा हुआ है ना, the November eight eleven meeting held by its central committee. ये जो सेंट्रल कमेटी है इसके अंदर 370 मेंबर हैं, चुने कितने जा सकते हैं? 380। तो ये जो है 380 मेंबर कहाँ से आए? इस 2300 में से आए। अब इन तेईस तीन सौ अस्सी में से पोलिट ब्यूरो के लिए 25 मेंबर और चुने जाते हैं। पोलिट ब्यूरो क्या होता है? जैसे भारत में जो प्रधानमंत्री हैं, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, वो क्या होते हैं कि अपने लिए कैबिनेट का निर्माण करते हैं। कैबिनेट बोले तो भैया होता है ना कि ये आप बाहर के लिए आप संभाल लीजिए, रेल का आप संभाल लीजिए, पढ़ाई का आप संभाल लीजिए, एक मंत्रालय दे देते हैं उनको। सेम यही है। तो इन 25 लोगों को मंत्रालय दे दिया जाता है कि रेल को आप संभाल लीजिए, फॉरेन एक्सचेंज आप संभाल लीजिए, ये सारी ये सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। तो ऐसे पोलिट ब्यूरो बनाए जाते हैं, वो 380 में से आते हैं। सारा ये 92 मिलियन में से चल रहा है यहाँ पे। अब इन 25 में से 25 पोलिट ब्यूरो में से एक पोलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी भी बनाई जाती है। जैसे भारत में कैबिनेट कमेटी, कैबिनेट होता है ना, कैबिनेट में से एक किचन कैबिनेट बनाया जाता है। ऐसे ही यहाँ पे polit standing bureau polit bureau standing committee होती है, जो भाई प्रेसिडेंट के एकदम सगे होते हैं, ऐसा समझो, एकदम बिल्कुल चिपकू इंसान, तो ये होते हैं सगे, ये सात होते हैं। अब इन सात में से एक आता है जन, जनरल सेक्रेटरी। अब ये देखा जाए इसी को कहा जाता है प्रेसिडेंट ऑफ चाइना। बाहर मतलब कि चीन के अंदर वैसे प्रेसिडेंट की कोई पोस्ट नहीं है। जो थोड़े टाइम पहले जब डोनाल्ड ट्रंप जो यहाँ गए हुए थे, जब प्रेसिडेंट थे वो अमेरिका के, तो उन्होंने कहा था कि मैं तो प्रेसिडेंट से मिला ही नहीं, कि मैं चीन में प्रेसिडेंट होता ही नहीं है। क्यों नहीं होता? क्योंकि वहां पर उसको जनरल सेक्रेटरी के नाम से जाना जाता है। देखिए ये जो माओ जेडोंग थे 1949 के अंदर यहाँ पर आए, 1949 के अंदर यहाँ पर हुआ ये रे अक्टूबर अक्टूबर वन 1949 के अंदर ये जो माओ जेडोंग है इनको रिपब्लिक ऑफ चाइना का मतलब इनको ये फाउंडर थे, ये एक तरीके से इनको यही कहा जाता था जनरल सेक्रेटरी हैं ये सीसीपी के, सारे सीसीपी के जनरल सेक्रेटरी ही वो प्रेसिडेंट कहा जाता है। मतलब दिखाने के लिए लोगों को भी यहाँ ये रहे हमारे प्रेसिडेंट, लेकिन वहाँ प्रेसिडेंट होते नहीं है, वहाँ जनरल सेक्रेटरी होते हैं। तो ऐसे छनते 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 ऊपर तक आते हैं। अब इनके लिए तो भैया दो टर्म खत्म कर दी गई हैं, 68 का क्राइटेरिया खत्म कर दिया गया है, सारी चीज़ें कर दी गई हैं खत्म कि भैया आपके खिलाफ कुछ बोल देंगे तो भैया गुनाह हो जाएगा, तो ये चीज़ें हो गई हैं। तो ये हिस्टोरिकल रिजोल्यूशन पास किया गया है। I hope so आप लोगों को ये कहानी समझ में आई होगी। माओ जेडोंग क्या है, एक ऐतिहासिक दुर्लभ पारित कर दिया है इन्होंने। उम्मीद है कि आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी कि क्या प्रावधान निकाला गया है, बीपीएल पर बीपीएल यानी बिलो पॉवर्टी लाइन वहाँ पे ख़त्म हो गई है, कैसे सिंगल पार्टी सिस्टम काम करता है।
ओके, तो अगर आप लोगों के पीडीएफ चाहिए तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, Facebook Group का, Facebook Page का, जाके ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो भाई क्या करें, तो देखो वीडियो पसंद आई है तो कंजूसी मत करो लाइक करने में, भाई सब्सक्राइब करो चैनल को, और दोनों को मतलब वीडियो को और चैनल को दोनों को शेयर करिए। Thank you for.